तो एक शिक्षक जो है, छात्रों में कुछ ज़रूरी परिवर्तन करके ऐसे गुण डाल देते हैं ताकि उन छात्रों का भविष्य सुरक्षित हो सके और आने वाली पीढ़ी से नवनिर्माण हो सके, देश निर्माण हो सके और देश का विकास हो सके। All in one Sunil Khare YouTube channel में आपका स्वागत है दोस्तों। आज शिक्षक दिवस है और शिक्षक दिवस पर मेरे विचार कुछ हटके हैं। यहाँ भी मैं यही बात कहना चाहूँगा कि जिस तरह से करप्शन हुआ है और उस करप्शन के कारण ये विभाग जो है अछूता नहीं रहा और शिक्षकों की भर्ती में जिस तरह से लापरवाही बरती गई, अपात्रों के लिए और अयोग्य के लिए शिक्षक जैसा महत्वपूर्ण पद, उत्तरदायित्वपूर्ण पद जो है सौंप दिया गया, जिसकी वजह से इस विभाग में भी घुन लगा हुआ है और बहुत अधिक जो है पतन हो रहा है, शैक्षणिक पतन हो रहा है, शिक्षा का पतन हो रहा है और शिक्षक और छात्रों के संबंधों का पतन जो है स्पष्ट दिखाई दे रहा है। बहरहाल आज के दिन शिक्षकों का सम्मान होता है, अच्छी बात है और मैं एक शिक्षक में शिक्षक ही देखता हूँ। अगर वास्तव में कोई जो इस कर्म से जुड़ा है और वह शिक्षक नहीं है तो उसे शिक्षक कहना उचित नहीं है। सिखाना और क्या सिखाना है इसमें बहुत फ़र्क है और यही फ़र्क जो है शिक्षक को पता नहीं होता है और इसलिए छात्र क्या सीखना है की जगह कुछ भी सीख जाते हैं, तो ये स्थितियाँ बनी हुई हैं। मेरा ऐसा मानना है कि अच्छा शिक्षक संबंधित विषय को भली भांति पढ़ाता है, उससे अच्छा शिक्षक पढ़ाता भी है और सिखाता भी है, किंतु सर्वश्रेष्ठ शिक्षक प्रेरित करता है। भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो कि स्वयं एक शिक्षक थे, उनके जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाए जाने के पीछे जो ध्येय है वो ये है कि शिक्षकों के चरित्र में जो अवनति दिखाई पड़ रही है, चरित्र में जिस तरह से पतन होते आ रहा है विगत वर्षों से, उसी श्रेणी में शिक्षक भी शामिल हैं। अभी भी समय है, वक्त है, शिक्षकों को अपने दायित्व तो समझना चाहिए, शिक्षकों को अपनी निष्ठा यहाँ पे दिखानी चाहिए अपने पद के प्रति और शिक्षकों को अपने सम्मान में इजाफा करने का प्रयास करना चाहिए ताकि देश को देश बनाया जा सके, वेश को परिवेश बनाया जा सके। आप सभी को जो शिक्षक पद पर अथवा शिक्षक कर्म में होते हुए शिक्षक हैं, उन्हें शिक्षक दिवस पर हार्दिक बधाई एवं अनंत शुभकामनाएँ।